हाई फ्रेंट्स दिस प्रोफेसर कार्तिक त्रियदी वाचिंग और माई यूटीब चैनल आज हम जो देख रहे हो नुमेरिकल और फ्रांसिस ट्यूब देखने वाले ठीक है तो जिन लोगों ने डिजाइन एसपेक्ट और फ्रांसिस टर्बाइन इसका पिछला वाला वीडि आएगा वो बोला हुए प्रांसिस टर्बाइन प्रोड्यूस 150 किलोवाट यानि जब भी आपको बोले प्रोड्यूस सम्थिंग किलोवाट उसका मतलब यह साब टावर ही होता है तो साब टावर देके रखा है 150 किलोवाट फिर आगे बोल रहा है एविंग एन ओवर्रोल ए प्रोड़ हें चली किलोएं परिफरी यानि यूओन की बात कर रहा है तिकिस आए उसका मतलब शोटा है बीए ख़ङ होता है और पर inlet होगा तो U1, velocity of flow होता है VF पर inlet होगा तो VF1, so U1 आपको देखे रखा है 0.25 under root 2GH और VF1 देखे रखा है 0.95 under root 2GH, respectively, if the hydraulic losses in the turbine are 20% of available energy, तो hydraulic losses in the turbine 20% हो रहा है, उसका मतलब क्या हो, efficiency 80% हो भी, so 100 watt दे रहा है, उसमें 20 watt ही लो रहा है, तो 80 watt तो I am getting, so indirectly उससे hydraulic efficiency देखे रखिए हो जो कि है, 80% तो 0.80 हो जाएगा, बोल रहा है, guide blade angle at inlet, so alpha 1, wheel when angle at inlet, so beta 1, diameter of wheel means capital D, and width of the wheel at inlet, यानि capital B1, so यह आपको find करना है, तो चलो आप यहाँ पर आजाए, तो सबसे पहले मैंने आपको देखा था कि यहाँ पर आपको एक चीज़ याद रखनी है, U1 बराबर क्या होता है, U1 इकोल टो होता है, मैंने design aspect में से इका था KU under root 2GS, आपको ध्यान से देखो, यह वही से चीम इसको देखे रखिया नहीं, KU आपको कितना देखे रखा है, 0.25, कभी-कभी क्या होगा, example में KU देखे रखेगा, 0.25 है, तो आपको इसका यूज करना है, KU under root 2GS, तो यहाँ पर डिरेकली देखे रखा है, तो हमें पता है, 0.25, 2, G की value 9.81, H की value है, हमारे पास 10 meter, यहाँ पर डिरेकली लखो, आपको U1 मिल जाएगा, उसी तरीके से, यह ध्यान से देखे, मैंने आपको बढ़ा है था, VF1 is equal to KF under root 2GS, KF क्या होता है, flow ratio, तो यहाँ पर flow ratio 0.95 already देखे रखा है, so we can write VF1 0.95 under root 2GS, तो H की value सिर्फ डाल नहीं, H की value कितिने 10 meter, यहाँ पर डालो VF1 मिल जाएगा, जिचिस 30.31 meter per second, तो हमें जो भी data देना पहले उसका इस्तमाल कर लो, दूसरी चीज़ आपको याद रखलो, हमें सा, Francis Turbine में जब भी आपको hydraulic efficiency देगा, उसका मतलब यहाँ से आपका VW1 मिल जाएगा, याद रखो Francis Turbine के अंदर जब भी hydraulic efficiency देगा, उसका मतलब आपको VW1 यहाँ से मिल जाएगा, so hydraulic efficiency क्या होता है, runner power upon water power, so water power I know, row QGH, यह कुछ नहीं है, output ही है, output upon input है, ठीक है, so hydraulic efficiency is nothing but the output, efficiency of, और particular turbine, so output upon input, so यह runner power, runner power यहाँनि जो output मिल ता है, वो होता है, वो क्या होता है, row A V1, VW1 U1, plus VW2 U2, divided by मैंने, हम बोला है, के याद रखो, बच्चो, जब भी अभी यह जितनी भी Francis turbine हैगी, Kaplan turbine हैगी, वहाँ पे input होता है, वो pressure energy होता है, so input हम लिखेंगे, row QGH, तो याद रखो, row A into V1, तो यह तो QE है ना, so row Q, row Q cancel, so बच्चा क्या, VW1 U1, plus VW2 U2 upon GH, मैंने आपको बोला के Francis turbine में हम radial discharge consider करते, तो यह inlet का triangle और outlet का, तो outlet में V2 क्या होता है, alpha to 90 degree हो जाता है, V2 vertical होता है, so VW2 क्या होता है, 0 मैंने theory में बढ़ा हुआ है, so यह पूरा 0 हो जाएगा, तो बच्चे का क्या, VW1 U1 upon GH, तो यह होती है hydraulic efficiency for Francis turbine, अब ध्यान से देखिए, hydraulic efficiency उसने देखिए रखिए, कितनी देखिए रखिए है, उसने 0.80, so hydraulic efficiency I am having, U1 की value है, head की value है, G9.81S यहाँ पे VW1 मिल गया, कितना है, 20.41 meter per second, ठीक है, अब आते हैं velocity triangle के उपर, यूगि उसने alpha 1, beta 1 रुणने को बोला है, so यह तो V1 होगा, यह U1, यह VR1, यह VF1, V1, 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 V1 की value है, तो alpha 1 मिल जाएगा, that's it, उसी तरीके से 10 beta 1 यहाँ पे लगाओ, तो V1 into this, so V1 minus U1 बात करूँगा, तो यह मिल जाएगा, so V1 upon V1 minus U1, यह भी सारी value आपको beta 1 मिल जाएगा, ठीक है, अब याद रखिए, उसने क्या देखिए रखा है, अब उसने देखिए रखा है, overall efficiency, हमें ऐसा याद रखो, overall efficiency से आपको discharge मिल जाएगा, लेकिन आप याद रखिए, जो आपको रो QGH मिलेगा, वो आपको किलो वट में मिलेगा, यह सिर्फ रो QGH है, उसको आपको डिवाट 1000 से करना पड़ेगा, दब इस दोनों को comparison कर सकते हो, मैं क्या बोलने वाला हूँ कि यहाँ पर water power आपको मिलेगा, जो किलो वट में मिलेगा, क्योंकि साब पावर किलो वट में है, ठीक है, क्योंकि यह मालो कि यह रो QGH मिलेगा, आपको 50 किलो वट, so you cannot write रो QGH is equal to 50 किलो वट, you have to write रो QGH upon 1000 is equal to 50 किलो वट, and then you have to find Q, क्योंकि यह वोट में है रो QGH, उसको किलो वट में कनवर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि यह किलो वट है, तो नीचे वाला भी किलो वट ही होना चाहिए, so divide by 1000 is equal to 50, तो Q को subject बना दीजिए, आपको discharge मिल जाएगा, जो आएगा 1.53 मिलेटर क्यों पर सेकेंड, अब बोला है, विद डून दीए, तो हमें पता है, कि हमें discharge का हमें पता है, क्या equation है, Q, PYD1, B1, VF1, क्यों मुझे पता है, B1 सिर्फ एक equation में आता है, discharge में, पर देखो, VF1 है, PY है, लेकिन D1 नहीं है, पर मुझे पता है, U1 is equal to में क्या लिख सक्टा हूँ, U1 is equal to लुके नहीं है, PYD1 है न अपोन 60, तो U1 की value हमने डून लिए, N की rotation देखके रखा हूँ है, तो यहाँ पर diameter मिल जाएगा, जो आया, 0.445 meter, ठीक है, तो आप तो diameter भी है, PYBA, VF1 है, तो आपको V1 मिल लेगा, V3 inlet, so this will be my answer, कभी कभी क्या करेगा, बच्चो डिस्चार्ज आपको नहीं देगा, तो डिस्चार्ज नहीं देगा, तो आपको यह equation लगाना पड़ेगा, फिर PYD1, B1, VF1 is equal to PYD2, B2, VF2 क्या करेगा, इस में से पूरी यह सारी value, यह value और यह value देगा, सिर्फ रहेगा होगा, remaining B2, तो आपको B2 तुनने को बोला होगा, ठीक है, तो जरूरी नहीं की discharge है, अभी आपको, तो यह दोनों value भी दीके रखी हो, तो इस तरीके से भी answer आ सकता है, so you can try like this, पर वो उस का इपका numerical हो ताब, ठीक है, तो फ्रांसिस टर्बैन में यह होगा, आप जितने example गिनना चाहो, उतना गिन लो, same procedure आएगा, थोड़ा minor change करेगा, मैंने वहाँ पर बोला, उस तरीके से वो twist करेगा, बागी कुछ इस में नहीं हो सकता, so this is how you can solve the example of Francis टर्बैन, आपको वीडियो अच्छा लगए, so like, set, subscribe करें, have a nice day, bye bye,